तो वो जो एक mindset है उससे कैसे निफ्रिंग है मुझे लगता है कि एक जब आदमी नो डाउट मैंने भी देखा है खेसारी जी के साथ काजल जी की जोड़ी बहुत ही अच्छी लगती है प्यारी लगती है लेकिन मेरे विवर्स भी जो देखते हैं काजल जी के साथ मुझरिम में देखा है रोगीरी में लोग देखने वाले हैं तो यही कहते हैं कि बहुत प्यारी जोड़ी लगती है आप लोगों की एक हावा की जोखे की तरह फ्रेशनेस जो दिखाई देगा ओडियंस को वो चीज एक बहुत जादा इंपोर्टेंट होगा तो आँखों को हमारी जोड़ी भी अच्छी लगने वाली है और मैं ओडियंस से यह रिक्वेस्ट करूंगा ओडियंस हमारे भगवान है सब कुछ है तो ओडियंस से मैं बोलूंगा कि हमारी जोड़ी को भी उतना ही प्य प्राणी है तो उसको स्रीमान की उपाधी देनी चाहिए तो पीड़ समाथ से आता है वह मैं खुद एहसास करता हूं और अपने यारों दोस्तों की उनके दुखों को सुनता हूं तो मुझे लगा कि यह जो प्राणी है इसके साथ स्रीमान का संबोधन लगना बहुत जरू जी को इसमें हर अरे बिल्कुल बिल्कुल यह दम यह दम सही तत है इसमें आपको पीडित पती के लिए आपको सामने आना पड़ेगा और यह क्या है कि मैं मेरे पास ऐसे से पंचेज है मेरे यार दोस्त जो मेरे से अपना दुख़डा जो गाते हैं वह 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 ती आनंद लगाया और मेरे जो डिस्ट्रीटर से मुंबई से पंजाब से बिहार से उनको यह टाइटल बहुत रोचक लगा और हमारे को आर्टिस जब मैंने पहली बार आनंजी को शेर किया और हमारे जो लिरिक्स राइटर है बिरेंदर पांडी जी जब मैंने उनको बताया तो यह दोनों लोग ना एकदम से एकसाइटेड होगे और यह भी टाइटल भी बड़ा यूनिक तरीके से बना पहले कुछ और था फिर इसमें स्रीमान जुड़ा फिर बाद में उसके बाद जी जुड़ा तो एक कंप्लिट वर्ड बना स्रीमान सहियां जी और हम लोग सबसे पहल लेकिंडेल हो यह थिद्व नो मुझे लगता है कि हर पुरुस जो होता है समाज के लिए सिंगम होता है यह रही होता है और घर जाके कि आध्या सब्सक्राइब के इसको कहानी में फिरोया है और ज्यादा कुछ मुझे तयारी करनी नहीं पडेग यह जानन जी का इंवोशन भार आला है हम लोग बहुत अच्छे से करने वाले हैं इसको